वो है इंडिया की सबसे पॉपुलर हैचबैक और ये है इंडिया की सबसे premium hatchback. Vlogs with Ashish में आप लोगों का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं tata altroz के बारे में। tata altroz की price शुरू होती है 5.29 लाख से लेकर टॉप एंड वेरिएंट जाता है 9.29 लाख तक और ये petrol और diesel दोनों ही वेरिएंट्स में आती है और इस 5 और 9 लाख के बीच में इसके 14 से भी ज़्यादा वेरिएंट्स आते हैं जिनके बारे में हम बात नहीं करने वाले हैं। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिर्फ XZ optional variant के बारे में, जो कि है इसका petrol टॉप वेरिएंट। और इसकी एक्स शोरूम price जो है वो है 7.69 lakhs with one India one price. और अगर आप इसकी on road price अपने शहर में जानना चाहते हैं तो आप अपने सिटी का नाम कमेंट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाकर, और मैं आप लोगों को बता सकता हूं कि उस सिटी में इस गाड़ी की on road price अप्रॉक्सीमेटली अंदाजन कितनी रहेगी। बिना देर करे अब शुरू करते हैं इस गाड़ी पर बात और सबसे पहले देखते हैं कि इस गाड़ी में आपको इंजन कौन सा मिलता है। तो इस वेरिएंट में आपको मिलता है 1200 cc 1.2 litre BS6 petrol engine, जो कि 19 kmpl की माइलेज देता है, जो कि ARAI के द्वारा टेस्टेड करी गई है। और इसके अलावा गाड़ी के पावर और टॉर्क फिगर्स आपकी स्क्रीन पर हैं। आगे इस वीडियो में आप देखेंगे कि गाड़ी में कौन कौन से फीचर्स हैं, उसके बाद हम बात करने वाले हैं कि गाड़ी चलाने में कैसी है। जी हाँ, मैंने पहली बार गाड़ी का ड्राइव टेस्ट भी किया है और उस पर भी मैं रिव्यू दूंगा। और साथ ही अगर आप गाड़ी की आवाज़ सुनना चाहते हैं, इंजन वॉइस सुनना चाहते हैं, तो वो भी एकदम लास्ट में मैंने डाली हुई है। तो चलिए अब शुरू करते हैं गाड़ी का वॉक अराउंड। वॉक अराउंड को फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करते हैं। गाड़ी बहुत ही फ्यूचरिस्टिक लुक के साथ आई है और काफ़ी स्पोर्टी भी लगती है ये। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले इसके हेडलैम्प्स। तो इसमें आपको मिलते हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स और यहाँ पर है इसका हाई बीम और नीचे आपको मिलते हैं DRLs और फॉग लैम्प्स भी, जो कि बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पर इंटीग्रेट करे गए हैं। सामने की जो फिनिश है वो क्रोम के साथ दी गई है और पियानो ब्लैक फिनिश है यहाँ पर, जो कि आपको गाड़ी के हर सेक्शन पे दिख जाएगी। प्लस यहाँ मैं मेंशन करना चाहूँगा कि ये फिनिश और ये पियानो ब्लैक और क्रोम का यूज़ आपको बेस वेरिएंट्स और बाकी सारे वेरिएंट्स में भी मिलेगा। वहाँ पर कॉस्ट कटिंग में इनको हटाया नहीं गया है, जो कि इस गाड़ी के बारे में बहुत अच्छी बात है। फ्रंट के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के व्हील्स पर। तो इस वेरिएंट में आपको मिलते हैं 4 स्पोक 16 इंच अलॉय व्हील्स। और इसके बाद बात करें गाड़ी के ORVMs पर, तो ORVMs हैं पियानो ब्लैक फिनिश के साथ दिए गए हैं। साथ ही यहाँ पर क्रोम गार्निश का भी उपयोग किया गया है। प्लस इसी पियानो ब्लैक फिनिश का उपयोग किया गया है जो ग्लास पैनल्स हैं उनकी बॉर्डर्स पर भी, जो गाड़ी के लुक को बहुत ही प्रीमियम बना रहे हैं। और गेट लीवर्स बहुत ही बड़े हैं और काफ़ी सुंदर दिख रहे हैं, जो कि बॉडी कलर्ड ही हैं। और पीछे वाले के लिए जो ग्रैब हैंडल है वो विंडो के पास प्रोवाइड किया गया है, जो कि बहुत ही नीटली इंटीग्रेटेड है यहाँ पर। और ये काफ़ी नया भी है और मोस्टली इस सेगमेंट की गाड़ियों में उपयोग हो रहा है। यहाँ पर है फ्यूल लिड ओपनर। और अब चलते हैं गाड़ी की रियर प्रोफाइल को इन्वेस्टिगेट करते हैं। तो गाड़ी का रियर प्रोफाइल कुछ ऐसा दिखता है। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको मिलते हैं reverse parking sensors with camera. और अंदर सेफ्टी की बात करें तो यहाँ पर आपको ABS with EBD और साथ ही एयर बैग्स भी दिए गए हैं। अब देखते हैं गाड़ी के टेल लैम्प्स को, तो ये LED tail lamps provide किए गए हैं और हाफ बॉडी ब्लैक और हाफ बॉडी वाइट थीम का उपयोग किया गया है। यहाँ पर है अल्ट्रॉस की बैजिंग। और मैं आप लोगों को एक बार गाड़ी की साइड प्रोफाइल दिखा देता हूँ कि गाड़ी साइड से कैसी दिखती है। तो गाड़ी साइड से कुछ ऐसी दिखती है, काफ़ी सुंदर। ड्राइवर डोर पर देखते हैं क्या क्या है। तो ये यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर प्रोवाइड किया गया है। और tata altroz का एक स्पेशल फीचर ये भी है कि इसमें 90 डिग्री विंग डोर्स दिए गए हैं, जो कि कुछ ऐसे खुलते हैं। और देखें गाड़ी के डोर पर क्या क्या है। तो गाड़ी के डोर पर है ORVMs के कंट्रोल और विंडो के कंट्रोल्स, पावर विंडो के कंट्रोल्स और बॉटल होल्डर। और ये जो 90 डिग्री विंग डोर्स हैं ये गाड़ी में इनग्रेस को बहुत इजी कर देते हैं। इनग्रेस मतलब गाड़ी में अंदर घुसना काफ़ी आसान बना सकते हैं। काफ़ी लंबे और काफ़ी हेल्दी लोग भी आराम से यहाँ पर बैठ सकते हैं। अब देखते हैं गाड़ी का इंटीरियर। तो गाड़ी का डैशबोर्ड लुक कुछ ऐसा है और ये XZ plus variant है। तो इसमें आपको मिलता है इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन। चलिए करते हैं इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बूटअप। और इसमें आपको मिलता है 7 इंच का MID, यहाँ पर भी 7 इंच MID जो कि RPM metre है। और बीच में है आपको एक छोटी सी MID जो कि आपके सारे फीचर्स दिखाएगी, डिस्टेंस कितना चलेगी गाड़ी, फ्यूल कितना है और फ्यूल इकोनॉमी, प्लस यहाँ पर है एनालॉग स्पीडोमीटर। साथ ही यहाँ पर है सारी वार्निंग लाइट्स, ट्रिप मीटर। और यहाँ पर ऊपर आपको आपके जो मीडिया प्लेयर चल रहा है उससे ये सिंक्रोनाइज्ड है और जो चल रहा होगा वो भी यहाँ पर मेंशन करेगा वो। साथ ही यहाँ पर बाहर का टेम्परेचर कितना है जो कि अभी 27 डिग्रीज है, पर गर्मी तो बहुत ज़्यादा लग रही है भाई। और 12:42 मतलब जो अभी टाइम हो रखा है वो दिखाएगा। प्लस यहाँ पर स्टीयरिंग पे बात करें तो इस तरफ है क्रूज़ के कंट्रोल्स और यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर है वाइपर्स के कंट्रोल, रियर वाइपर्स के कंट्रोल और फ्रंट वाइपर्स के कंट्रोल। प्लस इसमें आपको मिलता है tick rain sensing wipers plus automatic headlamps आपको मिलते हैं इस वेरिएंट में। इसके अलावा स्टीयरिंग पर देखें तो यहाँ पर है मीडिया कंट्रोल्स वॉल्यूम के लिए, प्लस ये इंफोटेनमेंट सिस्टम को कंट्रोल करने के लिए। यहाँ पर है बीच में ब्लूटूथ कंट्रोल, वॉल्यूम कंट्रोल और यहाँ पर आपका कॉल के कंट्रोल्स भी दिए हुए हैं। प्लस इसका जो स्टीयरिंग है वो टिल्ट एडजस्टेबल है, टेलीस्कोपिकली एडजस्टेबल नहीं है। और यहाँ पर बीच में देखें तो बीच में आपको मिलती है एम्बिएंट लाइटिंग, जो कि बीच में आपको मिलते हैं एसी के वेंट्स। और यहाँ पर है इंफोटेनमेंट को कंट्रोल करने के लिए ऑप्शंस, यहाँ पर है वॉल्यूम रॉकर और यहाँ पर शिफ्टर। उसके नीचे देखें तो यहाँ पर है एसी के कंट्रोल्स, इसमें आपको ऑटोमेटिक एसी मिलता है। यहाँ से आप एयर फ्लो को कंट्रोल कर सकते हैं। और उसके पीछे आपको मिलता है 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का गियर लीवर। उसके भी पीछे देखें तो यहाँ पर है कुछ कन्वीनियंट स्पेस। और ये जो है ये है गाड़ी का economy.
Economy drive mode activated.
Okay दीदी, यहाँ पर है कन्वीनियंट स्पेस, यहाँ पर जैसे आप मोबाइल होल्डर भी कह सकते हैं। उसके पीछे यहाँ पर है कुछ जगह आर्मरेस्ट, और आर्मरेस्ट में भी अंदर अच्छी खासी जगह। प्लस ये जो आर्मरेस्ट है ये स्लाइडिंग आर्मरेस्ट है। उसके बाद बात करें पार्सल ट्रे की, तो चलिए एक्सेस करते हैं। बहुत ही बड़ा पार्सल ट्रे इसमें आपको मिलता है। बीच में क्या मिलता है भाई? बीच में आपको मिलता है manually adjustable day and night IRVM। यहाँ पर है सनग्लास होल्डर और यहाँ पर है माइक और यहाँ पर केबिन लाइट्स। देखते हैं सनवाइजर्स, तो ये सनवाइजर पे आपको मिलता है टिकट होल्डर, को ड्राइवर सनवाइजर पर आपको मिलता है वैनिटी मिरर। इसके अलावा जो एक चीज़ मुझे बहुत फैसिनेटिंग लगी वो है इसका डोर लॉक्स। आमतौर पर डोर लॉक्स यहाँ पर आते थे, इसमें यहाँ पर है। आप इसको अंदर शिफ्ट कर देंगे ये लॉक हो गया, इसको आप बाहर पुल करेंगे ये अनलॉक हो गया।
इसके बाद चलते हैं गाड़ी के रियर में और देखते हैं रियर प्रोफाइल कैसी है। जैसा कि मैंने बताया था कि इसके डोर्स जो हैं वो 90 डिग्री तक खुल जाते हैं, जिनको विंग डोर्स कहा गया है। तो इसकी मदद से पिछली सीट पर भी घुसना काफ़ी आसान हो गया है। और अब देखते हैं अंदर, तो गाड़ी की सीटिंग काफ़ी कंफर्टेबल है। फैब्रिक सीट्स के साथ आता है ये वेरिएंट, जो कि काफ़ी कंफर्टेबल हैं। और बीच में आपको मिलता है ये 12V का सॉकेट, रियर AC vents और थोड़ा सा कभी होल। और इस वेरिएंट में आपको आर्मरेस्ट भी मिलता है, जो कि बहुत प्रीमियम है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। रियर सीटिंग के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के बूट के बारे में। तो इस वेरिएंट में आपको मिलता है और बाकी सारे वेरिएंट्स में भी आपको मिलता है 342 लीटर्स का बूट स्पेस। और साथ ही आपको यहाँ पर ऊपर पार्सल ट्रे प्री इंस्टॉल्ड मिलती है वेरिएंट के साथ। इसको आपको अलग से एसेसरी के थ्रू खरीदने की ज़रूरत नहीं है। बात आई है यहाँ पर एसेसरीज़ की, तो एक चीज़ मुझे ध्यान आई है आप लोगों को बताने के लिए, तो वो ये है कि tata ने हर एक वेरिएंट के साथ कुछ एसेसरीज़ प्रोवाइड करने के लिए कहा है, जिसके लिए कस्टमर को अलग से पे ज़रूर करना पड़ेगा, पर वो गाड़ी के लुक्स को और कन्वीनियंस को काफ़ी बढ़ा देंगे, जिनकी जानकारी मैंने अपने Instagram account पर डाली हुई है। तो अगर आप उसके बारे में जानना चाहते हैं तो Instagram पर चलिए, वहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। अब बारी है गाड़ी के टेस्ट ड्राइव की, तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ से व्यू की। तो आपको सब कुछ दिख रहा है, आजू बाजू, ऊपर नीचे, आगे पीछे। और बात करें केबिन नॉइज़ की, तो गाड़ी में जो केबिन नॉइज़ है वो बिल्कुल नेग्लिजिबल है। अगर टेस्ट ड्राइव का कंक्लूजन निकालें तो वही कुछ ये था कि गाड़ी में बाकी सारी चीज़ें तो ठीक थी, बस उसका स्टीयरिंग थोड़ा सा हैवी लगा जब हमने टर्न्स लिए या फिर सडनली हमने लेन शिफ्ट करा था। तो उसका कारण एनालाइज करने के बाद ये समझ में आया कि इसका टायर साइज़ काफ़ी बड़ा है, 15 इंच का है। और आप कोई भी SUV वगैरह भी चलाएंगे तो अगर आप 15 इंच के व्हील से कंपेयर करें अगर स्टीयरिंग को, एक रैक एंड पिनियन स्टीयरिंग को, तो उस हिसाब से इसका रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा रहा है। तो बस ये थी कुछ बातें tata altroz के बारे में। और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा varenyam tata hoshangabad को, जिन्हें हमें ये गाड़ी प्रोवाइड करी इस वीडियो को बनाने के लिए। और हाँ, अगर आप टेस्ट ड्राइव लेना चाहते हैं इस गाड़ी का तो ज़रूर विज़िट करिए varenyam tata hoshangabad में। और बस इस वीडियो के लिए इतना ही। अगले वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, अगर नहीं आया हो तो कमेंट करके बताइएगा क्या चीज़ में सुधार किया जा सकता है। और अगर आप price जानना चाहते हैं अपने सिटी में तो प्लीज़ सिटी कमेंट करिएगा।
और वीडियो को एंड करते हैं गाड़ी की वॉइस सुनकर।